जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे आरती, भजन या कीर्तन करते समय तालियां क्यों बजाई जाती हैं। हम अक्सर ही यह देखते हैं कि जब भी आरती, भजन या कीर्तन होता है तो उसमें सभी लोग तालियां जरूर बजाते हैं, लेकिन हम में से अधिकांश लोगों को यह नहीं मालूम होता आखिर यह तालियां बजाई क्यों जाती हैं। इसलिए हम में से अधिकांश लोग बिना कुछ जाने समझे ही तालियां बजाया करते हैं, क्योंकि हम अपने बचपन से ही अपने बड़े लोगों को ऐसा करते देखते आ रहे हैं। हमारी आध्यात्मिक मान्यता के अनुसार कहा जाता है कि जिस प्रकार व्यक्ति अपने बगल में कोई वस्तु छुपा ले और यदि दोनों हाथ ऊपर करे तो वह वस्तु नीचे गिर जाएगी, ठीक उसी प्रकार जब हम दोनों हाथ ऊपर उठाकर ताली बजाते हैं तो जन्मों से संचित पाप जो हमने स्वयं अपने बगल में दबा रखे हैं नीचे गिर जाते हैं, अर्थात नष्ट होने लगते हैं। कहा तो यहाँ तक जाता है कि जब हम संकीर्तन करते हैं तो उसमें काफ़ी शक्ति होती है और संकीर्तन से हमारे हाथों की रेखाएं तक बदल जाती हैं। परंतु यदि हम आध्यात्मिकता की बात को थोड़ी देर के लिए छोड़ भी दें तो एक्यूप्रेशर सिद्धांत के अनुसार मनुष्य को हाथों में पूरे शरीर के अंग व प्रत्यंग के दबाव बिंदु होते हैं, जिनको दबाने से संबंधित अंग तक खून व ऑक्सीजन का प्रवाह पहुंचने लगता है और धीरे-धीरे वह रोग ठीक होने लगता है। यह जानकर आपको बहुत आश्चर्य होगा कि इन सभी दबाव बिंदुओं को दबाने का सबसे सरल तरीका होता है ताली। असल में ताली दो तीन प्रकार से बजाई जाती है। एक, ताली में बाएं हाथ की हथेली पर दाएं हाथ की चारों उंगलियों को एक साथ तेज दबाव के साथ इस प्रकार मारा जाता है कि दबाव पूरा हो और आवाज़ अच्छी आए। इस प्रकार की ताली से बाएं हथेली के फेफड़े, लीवर, पित्ताशय, गुर्दे, छोटी आंत व बड़ी आंत तथा दाएं हाथ की उंगली के साइनस के दबाव बिंदु दबते हैं और इससे इन अंगों तक खून का प्रभाव तीव्र होने लगता है। इस प्रकार की ताली को तब तक बजाना चाहिए जब तक कि हथेली लाल ना हो जाए। इस प्रकार की ताली कब्ज, एसिडिटी, संक्रमण, खून की कमी व श्वास लेने में तकलीफ जैसे रोगों में लाभ पहुंचाती है। दूसरा होता है थप्पी ताली। दोनों हाथों से ताली बजाना, यानी कि दोनों हाथ एक दूसरे की तरफ बढ़ रहे होते हैं, उंगली से उंगली और अंगूठे से अंगूठे मिलते हैं। ऐसी ताली को थप्पी ताली बोलते हैं। इस प्रकार की ताली की आवाज़ बहुत तेज व दूर तक जाती है एवं इस प्रकार की ताली कान, आंख, कंधे, मस्तिष्क, मेरुदंड के सभी बिंदुओं पर दबाव डालती है।
इस ताली का सर्वाधिक लाभ फोल्डर एंड सोल्जर, डिप्रेशन, अनिद्रा, स्लिप डिस्क, स्पोगोलाइसिस एवं आंखों की कमजोरी पर पड़ता है। एक्यूप्रेशर चिकित्सकों की राय में इस ताली को भी तब तक बजाया जाना चाहिए जब तक कि हथेलियां लाल ना हो जाएं। इस ताली से अन्य अंगों के दबाव बिंदु सक्रिय हो उठते हैं तथा यह ताली संपूर्ण शरीर को सक्रिय करने में मदद करती है। यदि इस ताली को तेज व लंबा बजाया जाता है तो शरीर में पसीना आने लगता है, जिससे कि शरीर के विषैले तत्व पसीने से बाहर आकर त्वचा को स्वस्थ रखते हैं। और तो और ताली बजाने से न सिर्फ रोगों से रक्षा होती है बल्कि कई रोगों का इलाज भी स्वतः ही हो जाता है। इस तरह ताली दुनिया का सर्वोत्तम एवं सरल सहज योग कहा जाती है। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए Spiritual Gyan चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।